नमस्कार, मैं गौरी वर्मा, देख रहे हैं आप CNEWS Bharat. वक्त है न्यूज बुलेटिन का। बुलेटिन में पहली खबर शिवपुरी से है। यहां पुलिस टीम ने लुटेरे गिरोह का पर्दाफाश करते हुए 5 आरोपी गणों को गिरफ्तार किया। अगली खबर सोनकच्छ से है। यहां एक ही विवाद में दोनों पक्षों के 6 लोगों को कोर्ट ने सुनाई सजा। साथ ही अगली खबर टीकमगढ़ से है, जहां आधुनिक पद्धति दूरबीन के द्वारा मरीज का किया गया सफल ऑपरेशन। तमाम खबरों पर विस्तार से करते हैं चर्चा।
जिला मुख्यालय स्थित मोती सागर तालाब नावघाट के समीप नगर पालिका की जेसीबी के माध्यम से झाड़ियों को हटाने का कार्य किया जा रहा था। इस दौरान लाखों के गले हुए रुपए मिले। आपको बता दें कि नगर पालिका द्वारा 5 जून पर्यावरण दिवस से तालाब का गहरीकरण का कार्य किया जाना है, जिसके चलते तालाब किनारे से झाड़ियों को हटाकर सफाई कराई जा रही है। इस दौरान वहां खेल रहे बच्चों को ये गले हुए नोट दिखे। इसके बाद वहां कार्य कर रहे मजदूरों को पता चला व उनके द्वारा इसकी सूचना नगरपालिका को दी गई। सूचना मिलने पर नगरपालिका अध्यक्ष नीलेश जैन पटेल, स्वच्छ निरीक्षक अधिकारी बसंत दुलगच व पार्षद जगदीश गवली मौके पर पहुंचे, जिसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। सूचना मिलने पर कोतवाली पुलिस मौके पर पहुंची व गले हुए नोटों को अपने कब्जे में लिया। गले हुए रुपयों की गड्डी को देखते हुए तकरीबन 5 से 7 लाख रुपए होने की संभावना जताई जा रही है।
यहाँ नगर पालिका के द्वारा ये झाड़ियों की सफाई की जा रही थी, क्योंकि 5 जून से यहाँ पर गहरीकरण का कार्य किया जाएगा। हमारे जेसीबी चालक द्वारा बताया गया कि यहाँ पे ये कुछ एक थैली में 500-500 के नोट गले हुए निकले बहुत सारी मात्रा में। फिर हमारे द्वारा आप मीडिया को सूचना दी गई और पुलिस भी यहाँ पर आ गई है। अभी अनुमान लगाना तो मुश्किल है, लेकिन काफ़ी मात्रा में है, ये गड्डियाँ चिपक गई है। 5 से 7 लाख रुपए होने की संभावना दिख रही है इसमें, जो जिस प्रकार से नोट चिपके हुए दिख रहे हैं उस प्रकार से।
आगरमालवा से CNEWS संवाददाता अर्श अहमद कुरैशी की रिपोर्ट। थाना सुभाषपुरा व थाना बदरवास की गठित संयुक्त पुलिस टीम ने साइबर टीम की मदद से किया लुटेरे गिरोह का पर्दाफाश। शातिर लूट गिरोह के 5 आरोपीगण पुलिस की गिरफ्त में हैं। आरोपियों से एक 315 बोर का देशी कट्टा एवं 315 बोर के 2 जिंदा राउंड, 2800 रुपये सेलेरिया कार और टीवीएस मोटरसाइकिल एक व ओप्पो कंपनी के एंड्रॉयड मोबाइल 2 सहित कुल 6,28,000 का मशरूका जब्त करने में बड़ी सफलता प्राप्त की है।
इसी महीने की 26 तारीख को उत्तम आदिवासी निवासी गुनाया के चौकीदार है, उसने बताया कि वो अपने काम से सुभाषपुरा टप्पे में आ रहा था। भानगढ़ दराय से उसने पहले बस का इंतजार कर रहा था, फिर ग्वालियर से शिवपुरी जाते समय एक कार से लिफ्ट ली। लिफ्ट देके उन कार में जो बैठे थे लोग उन्हें बैठा लिया।
और कार जैसे थोड़ा आगे चली तो उसके साथ मारपीट करके उसका मोबाइल और 5,000 रुपये छुड़ा लिए। जब उसने थोड़ा विरोध किया तो कार के ड्राइवर के बगल से बैठे हुए व्यक्ति के द्वारा कट्टा लगा दिया गया उसको। पीछे दो लोग बैठे हुए थे जिन्होंने ये पैसे और मोबाइल छुड़ाया। 27 तारीख को पुनः इसी पैटर्न पे एक और लूट हुई, जिसमें बीरू धाकड़ निवासी सेवड़ा का है, वो पिपरसवा में अपने प्याज की ट्रॉली बेचने गया था। जब ट्रॉली रख के वो वापस आया, हाईवे पे आया, वेट कर रहा था यहाँ सुभाषपुरा आने के लिए, सेवड़ा जाने के लिए गाड़ी का, तो फिर एक कार आई, उससे उसने लिफ्ट ली और कार वालों ने उसे बैठाला और इसी पैटर्न पे वही चार लोगों ने उसके साथ मारपीट कर 6,000 रुपये और उनका मोबाइल छुड़ा लिया। कार जो दोनों रिपोर्ट आई थी उनमें कार का नंबर MP 07 1738 था। इसके संबंध में पुलिस अधीक्षक महोदय को जब जानकारी मिली तो उनके द्वारा जब टीम जो बनाई गई उसमें TI Subhashpura, SO Subhashpura और TI Batarwas को रखा गया। ये दोनों टीमें इसको पकड़ने के लिए लगी हुई थी। हम सब इनके बारे में जानकारी ले रहे थे, साइबर सेल मदद कर रही थी। आज सुबह जानकारी मिली SO Subhashpura को और TI Badarwas को कि कार पुनः देखी गई है, शिवपुरी से ग्वालियर तरफ जा रही है। उसका पीछा किया तो सुभाषपुरा के आगे सुल्तानगढ़ जो फॉल है वहाँ इसको कार को जैसे ओवरटेक किया तो उन्होंने कार जंगल के रास्ते में डाल दी। इसको चेस करके घेर के पकड़ा तो ये चारों लोग जिन्हें लूट की थी उन लोगों को पकड़ा है। उनके कब्जे से घटना में प्रयुक्त किया हुआ कट्टा, कारतूस, दोनों मोबाइल और लूटे हुए रुपयों में से 2,800 रुपये बरामद हुए हैं। मोबाइल जो जिसको इन लोगों ने बेचे थे उस व्यक्ति को भी इस अपराध में आरोपी बनाया गया है, उससे मोबाइल जब्त किए गए। इस तरह दोनों लूटों को बहुत कम समय में थाना प्रभारी सुभाषपुरा और TI Badarwas के द्वारा इसको खोला गया है। पुलिस अधीक्षक महोदय ने दोनों को पुरस्कृत करने की घोषणा की।
शिवपुरी से CNEWS संवाददाता विनोद सिकरवार की रिपोर्ट। एक ही परिवार में खेत के रास्ते को लेकर 30 जून 2020 को विवाद हो गया, जिसमें एक पक्ष से फरियादी कल्याण सिंह पिता प्रहलाद सिंह व उसके भाई भंवर सिंह निवासी चौबारा जागीर के पास आरोपीगढ़ इंदर सिंह पिता हमीर सिंह व तेज सिंह पिता हमीर सिंह निवासी चौबारा जागीर के द्वारा खेत में सोयाबीन बोने की बात को लेकर डंडे से मारपीट की, जिससे भंवर सिंह को सिर में गंभीर स्वरूप की चोट आई तथा कल्याण सिंह को भी चोट आई। आरोपीगढ़ के विरुद्ध पुलिस थाना सोनकच्छ ने न्यायालय में धारा 294, 325, 326, 506, 34 भादवी में प्रकरण प्रस्तुत किया, जहां न्यायालय में विचारण पश्चात अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश ने आरोपी गढ़ को धारा 325, 326 में दोषी पाते हुए 4-4 वर्ष का सश्रम कारावास तथा 3000 रुपये के अर्थदंड से दंडित किया गया। वहीं इस मामले में दूसरे पक्ष के फरियादी तेज सिंह पिता हमीर सिंह निवासी चौबारा जागीर, उसकी पत्नी सावित्रा बाई व मां रामकुंवर बाई के साथ खेत में से निकलने की बात को लेकर आरोपी बाबूलाल पिता प्रहलाद सिंह, उसके भाई कल्याण सिंह व राय सिंह भंवर सिंह ने डंडों से मारपीट कर, जिससे फरियादी तेज सिंह व उसकी पत्नी व माता को चोट आई थी।
मामले में फरियादी पक्ष ने सोनकच्छ थाने में प्रकरण दर्ज करवाया था, जिसमें आरोपी गढ़ के विरुद्ध न्यायालय में धारा 294, 323, 325, 34 भादवी में प्रस्तुत किया। न्यायालय प्रकरण में विचारण के पश्चात अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश ने मंगलवार को आरोपीगण को धारा 325 में दोषी पाते हुए 6-6 माह का कारावास एवं 3-3 हजार रुपए के अर्थदंड से दंडित किया गया। प्रकरण में अभियोजन की ओर से गजराज सिंह कुशवाहा अपर लोक अभियोजक ने पैरवी की तथा विशेष सहयोग आरक्षक जसवंत सिंह पवार का रहा। सोनकच्छ से CNEWS संवाददाता साजिद पठान की रिपोर्ट। टीकमगढ़ जिला अस्पताल में पहली बार आधुनिक पद्धति दूरबीन के द्वारा एक मरीज का सफल ऑपरेशन किया गया। मैरिज भरोसे अहरवार ने बताया कि उसकी नाक में गांठ थी, वह भोपाल, झांसी, सागर कई जगह दिखवा चुका था। इसके बाद भी उसे आराम नहीं मिला। फिर वह टीकमगढ़ जिला अस्पताल आया और यहां पर पदस्थ ENT विशेषज्ञ डॉक्टर अरविंद सिंह चौहान से मिला, जहां पर डॉक्टर अरविंद सिंह चौहान ने उसका दूरबीन के द्वारा एक सफल ऑपरेशन किया। भरोसे अहरवार ने बताया कि ऑपरेशन 20 से 25 मिनट में पूरा हुआ। इसके बाद उसने डॉक्टर को आभार जताया और बोला, मैं बहुत परेशान हो चुका था और वह कई जगह कई हॉस्पिटलों में दिखा चुका था। इसके बाद भी उसे कोई आराम नहीं मिला। जब वह टीकमगढ़ आया तो डॉक्टर अरविंद सिंह चौहान ने बताया कि उसकी नाक में गांठ थी जो कैंसर के लक्षण का संकेत दे रही थी।
उस मरीज के नाक में?
पेशेंट के नाक में हल्की सी गठान थी, जो कि कैंसर के जो प्री मैलिग्नेंट बोलते हैं जिसको, उस प्रकार की कैंसर की गठान थी। पेशेंट कई जगह झांसी और टीकमगढ़ के भी प्राइवेट कई अस्पतालों में घूम के आया। वहाँ पर उसका ऐसा चार्ज ज़्यादा बताया गया, जिससे कि उसका संभावना नहीं थी उसको इतना देने की। उसने कल आके मुझसे परामर्श लिया, मैंने CT scan कराया। CT scan में वो गठान थी जो कि नाक की ऊपर की साइड में अटैच थी। फिर मैंने अपना एंडोस्कोपिक द्वारा, जो कि आधुनिक पद्धति से रहता है, दूरबीन जैसे बोलते हैं, दूरबीन के द्वारा ये ऑपरेशन किया गया है और ऑपरेशन सफल रहा।
मरीज का क्या नाम सर?
मरीज का नाम
भरोसे।
भरोसे लाल, 55 साल का ये पेशेंट था और पास के ही है, आसपास के रहने वाला है।
तो इन्हें कई जगह दिखा लिया था आपसे पहले।
हाँ, इन्होंने अपने यहाँ भोपाल से लेके झांसी और यहाँ प्राइवेट कई अस्पतालों में दिखाया है, बट चार्ज की वजह से।
कितना समय लगा आपको ऑपरेशन करने में?
ऑपरेशन करने में मुझे 1.25 घंटे के आसपास लगा है।
सफल ऑपरेशन रहा।
सफल ऑपरेशन हुआ, पेशेंट स्टेबल।
टीकमगढ़ से CNEWS संवाददाता गिरीश कुमार खरे की रिपोर्ट।
फिलहाल के लिए बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.